हेलो दोस्तों, I hope you all are well. तो दोस्तों ये है हमारे daily current affairs की सीरीज़। महीना चल रहा है जून और आज हम देखेंगे 23 और 24 जून 2020 के important current affairs and news. तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए ताकि हर प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके। और दोस्तों अपना सपोर्ट इसी प्रकार हमें देते रहिए और अगर कोई आप कोई भी सुझाव हमें देना चाहते हैं तो वो कमेंट सेक्शन में आप हमें दे सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों जो हमारे करंट वीडियोस हैं उत्तराखंड से रिलेटेड, चाहे जीएस के वीडियोस हों, रीजनिंग मैथ्स के वीडियोस हों, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट current affairs. तो रुक स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट डे के साथ। तो आज जो 23 जून को हर साल मनाया जाता है वर्ल्ड ओलंपिक डे। ठीक है दोस्तों, तो ओलंपिक डेज की और जो ओलंपिक गेम्स हैं उनकी स्टार्टिंग हुई थी 6 अप्रैल 1986 ग्रीस एथेंस में, ग्रीस की राजधानी एथेंस में, और उस समय चौबीस चौदह कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया था। और जो ये ओलंपिक डे है इसको इंट्रोड्यूस किया गया है 23 जून 1948 से। तो पहला ओलंपिक डे कब मनाया गया? 23 जून 1948 से। तो नेशनल ओलंपिक कमेटी ने इसको अनाउंस किया था आ, पेरिस में। तो सॉरबोने इन पेरिस में इसको अनाउंस किया गया। ठीक है दोस्तों, तो ये याद रखिएगा, पूछा जाता है पेपर में। तो वर्ल्ड ओलंपिक डे मनाया जाता है 23 जून को। ठीक है दोस्तों, और United Nation public servant day भी मनाया जाता है 23 जून को। एक और डे है इंपॉर्टेंट, तो याद रखिएगा United Nation public servant day भी मनाया जाता है 23 जून को। तो रुक करते हैं क्वेश्चंस की ओर। तो आज के पहला क्वेश्चन है, तो कितने रुपए जो हमारी केंद्र सरकार है उसने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो हमारे उत्तर पूर्वी राज्य हैं उनमें हेल्थ केयर की फैसिलिटी, जो स्वास्थ्य की फैसिलिटी है उसको सुधारने के लिए कितने रुपए देने का सैंक्शन किया है, कितने रुपए देगी केंद्र सरकार? तो इसमें देगी केंद्र सरकार एक हज़ार सॉरी एक सौ नब्बे करोड़ रुपए। तो एक सौ नब्बे करोड़ रुपए देगी केंद्र सरकार जो हमारे पूर्वोत्तर राज्य हैं उन्हें। ठीक है दोस्तों, और ये पैसा दिया जाएगा हेल्थ केयर फैसिलिटी को अच्छा करने के लिए। अगला क्वेश्चन, तो कौन सी आईआईटी है जिसने पार्टनरशिप की है यूनाइटेड नेशन के साथ, United Nation World Food Programme के साथ, कि जो इंडिया है ये रिसर्च जो हमारे स्टोरेज, जो फूड स्टोरेज सप्लाई और जो हमारे फूड ग्रेन्स होते हैं उनके स्टोरेज और सप्लाई के लिए एक रिसर्च बेस्ड सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे। तो स्टोरेज और स्टोरेज और सप्लाई की फैसिलिटी अच्छी करने के लिए ये किस आईआईटी के साथ United Nation World Food Programme ने पार्टनरशिप की है? तो ये की गई है आईआईटी दिल्ली के साथ। और एक और चीज़ है, आईआईटी दिल्ली एक सप्लाई चेन नेटवर्क बनाएगी जो कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है या जिसके थ्रू हम जो कि सरकार है वो फूड को डिस्ट्रीब्यूट करती है। तो इसमें टारगेट पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बनाया जाएगा जो कि स्टेट लेवल में जो फूड सप्लाई है उसको सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, उसके लिए बनाया जाएगा टारगेट पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और ये भी बनाएगी आईआईटी दिल्ली। तो रुक करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो कौन सी स्टेट है जिसने एक ट्राई पार्टीज एग्रीमेंट, तो तीन पार्टियों के बीच में ये एग्रीमेंट हुआ है, एक स्टेट है और दो ये पावर ग्रिड और ईडीसीएल के बीच में, कि ये इस स्टेट में स्मार्ट स्कूल्स बनाएंगे, स्मार्ट क्लासरूम स्कूल बनाएंगे, हर स्कूल में चार टीचर अपॉइंट किए जाएंगे और ऐसे सौ स्कूल बनाए जाएंगे जिसकी लागत लगभग 1.85 करोड़ रुपीस आएगी। तो ये किस राज्य के साथ पावर ग्रिड और ईडीसीएल ने ये एग्रीमेंट किया है? तो ये एग्रीमेंट किया गया है राजस्थान के साथ। तो राजस्थान में बनेंगे सौ स्मार्ट स्कूल और हर स्कूल में अपॉइंट होंगे चार टीचर और इसको बनाएंगे पावर ग्रिड और ईडीसीएल, ईडीसीआईएल मिलके। ठीक है दोस्तों, तो कौन सा बैंक है जिसने कोलैबोरेशन किया है अफोर्डेबल प्लान? तो इन्होंने कोलैबोरेट किया है, अफोर्डेबल प्लान लॉन्च किया है। तो ये एक हेल्थ कार्ड है। तो किस बैंक ने एक हेल्थ कार्ड का एक अफोर्डेबल प्लान लॉन्च किया है जिसको इन्होंने नाम दिया है स्वस्थ कार्ड? तो ये स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किया गया है येस बैंक के द्वारा। तो याद रखिएगा, स्वास्थ्य कार्ड एक हेल्थ केयर प्लान है, ये लॉन्च किया गया है येस बैंक के द्वारा। अब टाटा सन्स के जो नटराजन चंद्रशेखरन है, इसे इन्हें आरबीआई के नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर के पद पे नॉमिनेट कर दिया गया है। तो जो आरबीआई का सेंट्रल बोर्ड होता है उसमें टोटल कितने मेंबर होते हैं? तो आरबीआई का जो सेंट्रल बोर्ड होता है उसमें 21 मेंबर होते हैं और आरबीआई को बनाया गया था reserve bank of India act 1934 के तहत और 1 अप्रैल 1935 से आरबीआई ने अपना वर्क स्टार्ट किया था और 1949 में आरबीआई का क्या हुआ था? नेशनलाइजेशन, नेशनलाइजेशन हुआ था आरबीआई का। ठीक है दोस्तों, और एसबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था 1955 में। तो याद रखिएगा, जो आरबीआई का सेंट्रल बोर्ड होता है उसमें हम कितने मेंबर होते हैं? 21 मेंबर। और इनके जो प्रेजेंट गवर्नर हैं वो हैं शशिकांत दास।
तो शशिकांत दास हैं अभी आरबीआई के प्रेसिडेंट गवर्नर, इससे पहले थे उर्जित पटेल। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन, तो इवरेस्टी नैदी सिमिये, एवर सॉरी एक और बार प्रोनाउंस करते हैं, एवरेस्टी नैदी सिमिये ये किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं? तो कि ये इन्हें नियुक्त किया गया किस देश के राष्ट्रपति के रूप में? तो इवरेस्टी बने हैं बुरुंडी के नए प्रेसिडेंट, और बुरुंडी की राजधानी है गिटेगा, और बुरुंडी में मुद्रा चलती है बुरुंडियन फ्रैंक। तो आप याद रखिएगा, एवरेस्टे नैदी सिमिवे ये बने हैं बुरुंडी के नए प्रेसिडेंट। तो 2020 पीस प्राइज को जो कि जर्मन बुक ट्रेड में, जो जर्मन बुक ट्रेड के द्वारा दिया जाता है, तो 2020 का पीस प्राइज किसे दिया गया है? तो ये हैं भारत के अर्थशास्त्री और नोबेल प्राइज पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन को। तो अमर्त्य सेन को मिला है 2020 का peace prize German book trade के द्वारा। ठीक है दोस्तों, और 1998 में अमर्त्य सेन को मिला था नोबेल पीस प्राइज। ठीक है दोस्तों, तो इंडिया की जो world justice project rule of law index release किया गया है 2020 का, तो इसमें इंडिया की रैंक कौन सी है? तो इसमें इंडिया की रैंक है 69 और इस को टॉप किया गया है डेनमार्क के द्वारा। तो world justice project rule of law index, इसका मतलब जहाँ पर को लॉज के रूल, जो लॉ है वो अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट है, उसमें सबसे अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाता है लॉज को डेनमार्क में, और इंडिया की रैंक है 69 इस इंडेक्स में। ठीक है दोस्तों, तो what is the rank of, तो बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो वर्ल्ड के बड़े स्टॉक एक्सचेंज में से एक माना जाता है, तो इसकी जो वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ एक्सचेंजेस ने एक रैंकिंग जारी की है, तो इसमें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को मिला है इसमें दसवां स्थान। ठीक है दोस्तों, और एक और स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया में, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, एक है बीएसई एक है एनएसई। और जो ये वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ एक्सचेंज है इसका हेडक्वार्टर है लंदन में, और इसकी स्थापना हुई थी 1961 में, और इनकी सीईओ हैं नंदिनी सुकुमार। तो नंदिनी सुकुमार है इनकी सीईओ, ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को मिला है टेंथ प्लेस। इसरो इसरो ने एक पेटेंट ली गया, ISRO has received a patent for its cooling and heating garments. तो एक इसरो ने एक रिसेंटली एक कूलिंग और हीटिंग गारमेंट्स का एक एक लिक्विड कूलिंग और हीटिंग गारमेंट्स का एक स्पेस सूट बनाया था, जिसका कलर ऑरेंज कलर का था, जो कि स्पेशली बनाया गया था गगनयान के लिए। तो जो इसरो का महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है गगनयान, ये किस साल लॉन्च होने जा रहा है? तो ये 2020-22 में, तो 2022 में ये लॉन्च होगा गगनयान। और इसके लिए एक स्पेस सूट बनाया गया है जो कि स्पेस में मदद करेगा एस्ट्रोनॉट्स की इसरो के द्वारा। ठीक है दोस्तों, इसरो का हेडक्वार्टर है कहाँ? इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में। इसके कारण ही बेंगलुरु को क्या बोलते हैं? स्पेस सिटी। और के सिवान इनके डायरेक्टर। ठीक है दोस्तों, तो एक बुक लिखी गई है legend of Suheldev the king who saved India. तो इस बुक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो द लीजेंड ऑफ सुहेलदेव इस बुक को लिखा गया है मशहूर उपन्यास राइटर अमीश त्रिपाठी जी के द्वारा। और इनकी पहली बुक थी जो कि शिव ट्राइलो शिवा ट्रायोलॉजी जो शिव जी के ऊपर लिखी थी इन्होंने, द इमोर्टल ऑफ मेहुला। ये बुक का भी नाम याद रखिएगा, the immortals of the Mehula इस इस सीरीज की पहली बुक थी शिव ट्रायोलॉजी के ऊपर। अब इन्होंने बुक लिखी है the the legend who legend of Suheldev. ठीक है दोस्तों, बहुत सारी बुक्स इनके द्वारा लिखी गई हैं। आप एक बार कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा कि अमीश त्रिपाठी ने अभी तक कौन कौन सी बुक्स लिखी हैं। तो राजेंद्र गोयल जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो किस किस स्पोर्ट्स से जुड़े हुए थे? तो राजेंद्र ये खेलते थे हरियाणा, इन्होंने हरियाणा, दिल्ली और पंजाब की ओर से क्रिकेट खेला था, तो रणजी खेली थी इन्होंने, और ये जुड़े हुए हैं क्रिकेट से। तो राजेंद्र गोयल जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये जुड़े हुए हैं क्रिकेट से और हरियाणा, दिल्ली, पंजाब की ओर से इन्होंने क्रिकेट खेला था। तो लक्ष्मण सिंह ले लेहल जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किससे किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो ये थे एक आर्मी पर्सनल, आर्मी मैन थे ये। और इनकी एक फेमस बुक है जो कि इन्होंने 1965 इंडो पाक वॉर पे लिखी है, मिस्ड अपॉर्चुनिटी। तो मिस्ड अपॉर्चुनिटी बुक लिखी गई है लक्ष्मण सिंह लहल के द्वारा। तो याद रखिएगा ये एक आर्मी पर्सनल थे। वर्ल्ड वर्ल्ड हाइड्रोग्राफिक डे किस दिन मनाया जाता है? तो हर वर्ष वर्ल्ड हाइड्रोग्राफिक डे मनाया जाता है 21 जून को। और इस साल का इसका थीम था हाइड्रोग्राफी इनेबलिंग ऑटोनोमस टेक्नोलॉजी। तो जो ऑटोनोमस टेक्नोलॉजी है उसको हम हाइड्रोग्राफी के थ्रू किस तरीके से और अच्छा कर सकते हैं, ये इस वर्ष का थीम था। तो हाइड्रोग्राफी इनेबलिंग ऑटोनोमस टेक्नोलॉजी, तो वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे मनाया जाता है हर साल 21 जून को। उसके बाद एक मेट्रॉइड है जिसका वेट लगभग 2.78 केजी है, तो ये भारत के किस राज्य में गिरा है? तो ये उल्कापिंड गिरा है भारत के डेजर्ट वाले थार का मरुस्थल है जिस राज्य में, राजस्थान में। तो राजस्थान में हाल ही में एक मेट्रॉइड गिरा है जिसका वेट है 2.78 केजी, तो याद रखिएगा इसे। अगला क्वेश्चन, तो दुनिया का जो लगभग छः सिक्सटी सिक्स मिलियन साल पुराना एक अंडा मिला है और इसे दुनिया का सब दूसरा सबसे बड़ा अंडा बताया जा रहा है जो अभी तक मिला है। और इस अंडे को ढूंढा गया है अंटार्कटिका के सेमूर आइलैंड में। तो अंटार्कटिका के सेमूर आइलैंड में मिला है ये अंडा और इसका निकनेम क्या रखा गया है? तो इसका निकनेम रखा गया है द थिंग, द थिंग रखा गया है इस अंडे का नाम। ये अभी तक मिला हुआ दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा अंडा है और लगभग ये छियासठ मिलियन साल पुराना है। और ये अंडा बताया जा रहा है कि ये सी लेजर्ट का था, सी लेजर्ट का हो सकता है या स्नेक का हो सकता है, जो कि डायनासोर के समय में निवास करते थे। तो जो एक बहुत बड़ा सी लेजर्ट होता था और जो एक स्नेक हुआ करता था जो कि डायनासोर के समय में, उसका ही अंडा हो सकता है, रिसर्चर ने बताया है। तो कौन सी मेट्रो है जिन्होंने डिसाइड किया कि अपने मेट्रो को, जो इनका मेट्रो स्टेशन है, शी मैन स्टेशन की फैसिलिटी और सीमैन की एक स्पेशल फैसिलिटी प्रोवाइड कराएंगे, अर्थात कि ये जो ट्रांसजेंडर होते हैं उस कम्युनिटी को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए ये मेट्रो स्टेशन में एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाएंगे। तो शी मैन स्टेशन होगा भारत का, सॉरी, तो मेट्रो का कौन सा, तो ये नोएडा ग्रेटर नोएडा और ग्रेटर नोएडा मेट्रो स्टेशन जो है उसको सी मैन स्टेशन में कन्वर्ट किया जाएगा और ये ट्रांसजेंडर्स को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए ये कदम उठाया गया है। तो याद रखिएगा, तो ग्रेटर नोएडा मेट्रो स्टेशन होगा पहला शी मैन स्टेशन। तो 25वां नेशनल रीडिंग डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो जो नेशनल रीडिंग डे है वो हर साल मनाया जाता है 19 जून को। और ये दिवस किसी किस लिए मनाया जाता है? तो जो एक लाइब्रेरी मूवमेंट चला था केरला में, जिसको पी एन पानीकर के जी के द्वारा चलाया गया था, तो उनकी डेथ एनिवर्सरी है नाइन नाइनटीन जून, तो उसके उपलक्ष्य में हर साल मनाया जाता है नेशनल रीडिंग डे। तो याद रखिएगा, लाइब्रेरी मूवमेंट जो केरला में चला था वो जुड़ा हुआ था पी एन पानीकर जी के जी के जी से, इन्होंने इस मूवमेंट को चलाया था और इन्हीं की डेथ एनिवर्सरी को मनाया जाता है नेशनल रीडिंग डे के रूप में। और इस साल मनाया गया 25वां नेशनल रीडिंग डे। ठीक है दोस्तों, तो पीएम ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान लॉन्च किया है, जो कि एम्प्लॉयमेंट स्कीम है, जो कि प्रवासी मजदूर भिन्न भिन्न राज्यों में लौटे हैं, तो कितने राज्यों के लिए, ठीक है दोस्तों, जो कोरोना वायरस के लॉकडाउन के सिचुएशन में अपने घर लौट आए मजदूर, तो कितने राज्यों के लिए इस स्कीम को लॉन्च कर दिया गया है? तो गरीब कल्याण रोजगार योजना को छह राज्यों के लिए लॉन्च कर दिया गया है और ये छह राज्य हैं बिहार, एमपी, यूपी, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा। और इस स्कीम में कितने रुपए डाले गए हैं? तो पचास हजार करोड़ रुपए की ये के स्कीम के, के, के साथ इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। और इसका, इसका मिशन है कि 125 डे, ठीक है ना दोस्तों, तो ये 125 दिन का रोजगार प्रोवाइड करवाएंगे 116 डिस्ट्रिक्ट में इन छह राज्यों में। ठीक है दोस्तों, तो पर गरीब कल्याण रोजगार अभियान को छह राज्यों में लॉन्च कर दिया गया है। तो कौन सी कंपनी है जिसने जो एग्री हुई है अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग को, जो कि नीति आयोग का एक जो पार्टनरशिप के लिए, तो कौन सी कंपनी है जिसने पार्टनरशिप के लिए एग्रीमेंट किया है कि वो अटल इनो, इनोवेशन मिशन नीति आयोग के साथ पार्टनरशिप करेगी। नीति आयोग ही अटल इनोवेशन मिशन के लिए काम करता है ताकि जो एंटरप्रेन्योर्स हैं और जो इनोवेशन के मिशन होते हैं उसके इनिशिएटिव पूरी कंट्री में चल सकें। तो इसके लिए पार्टनरशिप अटल इनोवेशन मिशन के साथ पार्टनरशिप किया है कोल इंडिया लिमिटेड ने। ठीक है दोस्तों, तो बांग्लादेश को कौन सी कंट्री ने एक जो ट्रेड बूस्ट है, मतलब उनके वहाँ जो ट्रेड है उसको बढ़ाने के लिए एक टैरिफ एग्जेम्पशन ninety seven percent का टैरिफ एग्जेम्पशन विदाउट टैरिफ एक लोन प्रोवाइड किया है। तो ये बांग्लादेश को किस देश ने प्रोवाइड कराया? तो ये प्रोवाइड कराया गया है चाइना के द्वारा बांग्लादेश को। ठीक है दोस्तों, तो एक ट्रेड 97% का ट्रेड एग्जेम्पशन टैरिफ दिया गया है बांग्लादेश को चाइना के द्वारा, जिसके थ्रू बांग्लादेश अपना जो ट्रेड है उसको बढ़ा सके, अपने व्यापार को बढ़ा सके। तो इंडियन RAILWAY जो एयर ऐसे दो रेलवे स्टेशनों को इतने वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बना रही है, दो वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बना रही है जो कि आपको एयरपोर्ट की तरह फैसिलिटी प्रोवाइड कराएंगे। तो ये दो स्टेशन कौन से हैं जिन्हें Indian railway world class airport like station में कन्वर्ट करेगी? तो ये है दो रेलवे स्टेशन हबीबगंज और गांधीनगर। गांधीनगर गुजरात में और हबीबगंज है एमपी में। तो एमपी का हबीबगंज और गुजरात का गांधीनगर, तो ये दो रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे। तो इनका जीर्णोद्धार किया जाएगा रेलवे के द्वारा और इसको एयरपोर्ट की तरह फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी इन दो रेलवे स्टेशनों में। तो कौन सी कंट्री है जिसने भारत को 200 मिलियन यूरो, जो कि कोरोना से लड़ने के लिए जो ये 200 मिलियन यूरो की सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा, तो भारत को दिए हैं 200 million euro special Covid response के लिए। तो ये दिए गए हैं फ्रांस के द्वारा। फ्रांस की राजधानी है पेरिस और इनके प्रेसिडेंट हैं Emmanuel Macron. Global trade force displacement in 2019, तो एक, एक रिपोर्ट आई है global trade force displacement in nineteen, 2019। इसका मतलब जो ग्लोबल ट्रेड की वजह से जो फोर्स, फोर्सफुली डिस्प्लेसमेंट किया जाता है लोगों को, ये लगभग 7.5 मिलियन लोगों को डिस्प्लेस किया गया है फोर्सफुली। तो इस रिपोर्ट को किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया गया? तो इसको जारी किया गया United Nation High Commissioner for Refugees के द्वारा।
तो United Nation High Commissioner for Refugees ने रिलीज किया इस रिपोर्ट को। तो लगभग 79.5 मिलियन लोगों को ट्रेड की वजह से फोर्सफुली उनके स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित किया गया या हटाया गया। तो हुंडई मोटर ने किस बैंक के साथ पार्टनरशिप किया? तो इन्होंने अपना पहला online auto retail financing platform, जिसको नाम दिया इन्होंने क्लिक टू बाई, इसको लॉन्च किया। तो किस बैंक के साथ पार्टनरशिप की हुंडई मोटर ने? हुंडई मोटर, हुंडई जो है ये साउथ कोरिया की कंपनी है, साउथ कोरिया की राजधानी है सियोल और मुद्रा है वोन। ठीक है दोस्तों, नॉर्थ कोरिया की भी वोन ही है, पर उनकी है प्योंगयांग, प्योंगचेंग राजधानी। ठीक है, तो एच डी एफ सी बैंक के साथ पार्टनरशिप की है हुंडई मोटर ने और इन्होंने लॉन्च किया है क्लिक टू बाई, ताकि ये अपनी जो कार्स हैं उनको इजीली सेल आउट कर सकें। तो national institute, national institute of public finance and policy, इसका चेयरमैन किन्हें नियुक्त किया गया है? तो चार साल के लिए इनके चेयरमैन बने हैं उर्जित पटेल, आरबीआई के पूर्व भूतपूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को नियुक्त किया गया है national institute of public finance and policy का नया चेयरमैन। और दोस्तों एक कमेटी बनाई गई है नीति आयोग के द्वारा जो कि माइग्रेंट लेबर हैं और माइग्रेंट लेबर और अन्य लोग हैं, इनको job provide, job platform provide करने के लिए अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। तो इस कमेटी के अध्यक्ष होंगे नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत। तो याद रखिएगा, नीति आयोग ने जो माइग्रेंट लेबर और अन्य लोग हैं उनको जॉब प्रोवाइड करने के लिए कमेटी बनाई है, जिसकी अध्यक्षता की है अमिताभ कांत जी ने, जो कि नीति आयोग के सीईओ भी हैं। तो दोस्तों, और ये चीज़ याद रखिएगा कि नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, ये होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर। ठीक है दोस्तों, और नीति आयोग का नाम 2014 से रखा गया है। इससे पहले ये होता था योजना आयोग। योजना आयोग का गठन किया गया था, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? 1951 में। ठीक है, और यही हमें जो इंटर जो फाइव ईयर प्लान प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हम उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो पसंद आया होगा आपको। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए। दोस्तों अपना सपोर्ट इसी प्रकार हमें देते रहिए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी प्रकार कोशिश करते रहिए, मेहनत करते रहिए। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।